कि इतने लोग होंगे कुछ अंदाजा के वेरा पार्टाजी बीड़े बीड़ो रही बाद में पूरे रोडबाद में आपका पीछाद में के मां की एक नम चुकुर्देगा फड़ा फड़ी होगी उन्हें मतलब के बिट्टु के हैं यह यहां के हैं यह वहां के हैं तो हैं मुसलमान भी हैं इंदू भी हैं सबसुन लीजी जैसे फुकी उसको पेट्रल एट्रॉल से पहला तोड़ी जाती वह बस किसका था नहीं था किसी को कुछ पता नहीं था फिलहाल तक लोगों तक वह बस की बस तस्वीर पहुंची थी कि किसी बस से साइबर सेल की दीवा तोड़ी गई तोड़ क्यों दी गई उसका कारण बस ये था कि कत्तिस तारिक जो कुछ हुआ जो साइबर सेल में जो रिकॉर्ड्स हैं जो फरजी वारे चोरी लूट पे किरिकॉर्ड's है उनको बरवाद कर दो उनको तबहा कर दो और हमारे साथ जो लोग यह पूछते हैं कि महिलाओं के साथ क्या हुआ, बच्चीयों के साथ क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ बड़ा अच्छा था तरी बस थी, ऐसा भी नहीं था कि वो बस किसी मुनु मनेसर और किसी बिट्टू बजरंगी का था ऐसा बस जो रोज अलवर से दिल्ली तक का सफर करता है ऐसा बस था यात्री बस यानि कि जिसका शहर से भी कोई लेना देना नहीं उस बस को निसाना बनाया गया तो आईए हमारे साथ आईए ताउ आईए तो पहले अपना नाम बता दीजे रामकरन रामकरन जी अब भाई सब्सक्राइब कर दो मारे पराणे परमनी आएथा इए यातरा में तो आप ते नहीं तो नहीं तो आपको कोई मतलब नहीं आपकी बस कैसे वहां खड़ी एक नम लूट ली क्या करेंगे आपकी बस लूट ली लेकिन मैं यहां लोगों से बात कर रहा हूं तो कह रहे हैं कि जी हम तो बिट्टू बजरंगी से नाराज थे मौनू माने सर से नाराज थे तो तो आपका बस कैसे बस कहां से आ रही थी अलवर की तरफ से कहा नुपराने बस डेगे पाज दिल ली जाती है ना कितने यातरी होंगे उसमें इसमें यात्री होंगे 35-45 शाथरी हैं कौन-कौन थे यातरी में लेडिज भी बच्चे भी बुड़े भी हैं मुसलमान भी एंडू बीएं इंदू तो यह बताओ कि क्या हुआ उस दिन अचानक आपके बस के सामने अचानक आदिये जब एक इतर बजार की तरफ साइब बड़ा पत्थर लागे कितने लोग होंगे कुछ अंदाजा अंदाजा की रपार्टाजी बीड़े बीड़ोरी बैड़ा चुकुरते रोडबाद मी आद पर अलब पतार में सोपनाइब जैक्ति आप लोग तो बगली है नहींλά हो सबस्दों के सामने खड़ी है ड्राइवर थे आप चला रहे थे क्या हुआ आपके साथ क्या हुआ हमारे जी फिरोजपुर से शराय काड़ेखा के लिए एकदम से यहां दंग आई भीड आई एकदम ते पत्तर दे पत्तर पत्तर होने लगी जो हम भागने लगे उतरके हमारी चाबी खोसली आपकी चाबी खोसली अच्छा हम अपड़े बाग के वरक्षाप में कुछ गए उस बड़ी है दो बच्चे के साथ अपने विए लटकी थे टिःग्प एक चाब लटकी थी ओवी नो घंच वी उली बीचर बार व भी टिर्बाड दी तो आप वह गाड़ी भी आपके सामने यह पूखिए यह नहीं पूखिए कैसे फूखिए उसको पेट्री लेट्रोल से पदा लशमार मार के चोड़ रहे से शी स्वांगा चुकुरते गए फिर पीछे दाग लगाते गए फिर बाई पांस ताहीं लगा दी चुकुरते का लगा दी बाहर कूल लख ले बसल्डे वा यह कहानी आप समझ लीजिए ताउ के सामने ही जो महिला जज की आपने ख़बर सुनी होगी उनकी गाड़ी भी फूकी गई और वो अपनी बच्ची के साथ सामने डिपो में चली गई यह पूरी कहानी है और जिस बस में ताउ का जो बस था जिसके यह कंड़क्टर हैं वही बस साइबर सेल में ले जाकर मारी गई और उस बस में यात्री थे वो ऐसे भी नहीं था कि यहां के रहने वाले लोग थे यात्रा में शामिल होने यात्री वाले लोग थे वो ऐसे लोग थे जिनका इस शेहर की यात्रा और शेहर से भी कोई लेना देना नहीं चलती हुई ब भी नहीं रहा हमने को चोरी तोड़ी कि यह पत्थराओ कि तोड़ी किया हम जज गएंगे क्यों तब यह करना चाहते हैं भी गलत तो हो यह है घलत हमारे को आपकेले मिलना थी हमारे को भी हमारे तो अब कम से कम चया सातला का नुक्षान सारी फोर दी शीडवी तार लेगे आगा मीटर भी फोड़ी ए चोड़ दे बस पोर दी मारी नहीं तो यह सारे पचिस तनी नीचे नीचे लागा है तो यह कानी है जब बस के कंड़क्टर और बस के ड्राइवर बहाग गए तो उसमें जो बस के यात्री होंगे उनके साथ क्या हुआ होगा आप समझ लीजिए बांकी सब कुछ बता कहीं नहीं बताया जाता है